मेरे प्रिय कैडेट्स, आप सभी को मेरा नमस्कार। दिनांक 11 जनवरी 2021 इस दिन पर जो है हम रिवीजन के तौर पर दसवीं कक्षा के संबंधित स्पर्श भाग दो से जो है आठवीं कविता, जिसका शीर्षक है कर चले हम फिदा। इसके कवि हैं कैफ़ी आज़मी, जो उर्दू के मशहूर कवि हैं। ना बल्कि उर्दू के, इन्होंने कई कविता भी जो हैं वह हिंदी में भी लिखे गए हैं। इनकी जो यह कविता है बहुत ही मशहूर कविता है और यह कविता जो है फिल्म हकीकत में जो है मोहम्मद रफ़ी के द्वारा जो है गाया गया है। और यह जो कविता है बहुत ही मशहूर है और जवानों को जो है, भारतीय सैनिकों को जो है एक नई तौर पर जो है ऊर्जा देने का काम जो है किया है। यहाँ पर जो है पुराने यानी जो शहीद हुए शहीद हुए सैनिकों सैनिकों द्वारा कह रहे हैं कि अब तो इस वतन को हम आपके हवाले कर कर जा रहे हैं। आप जो नव सैनिक हैं उनको बता रहे हैं कि इनको अच्छी तरह से देखभाल करें, हिफाजत करें। इस तरह की बातें यहाँ पर जो है देखने को मिलती हैं। तो लगातार दो वीडियो के अंतर्गत इसका हम विवरण कर रहे हैं। इस कविता के अंतर्गत है सैनिकों को जो देश के प्रति बलिदान और वतन की रक्षा किस प्रकार करना है, वे हमेशा जो है धरती जो हिमालय का जो सिर है हमेशा ऊंचा रखने का जो प्रयास है करते हैं, तो उसे झुकने कभी नहीं देते हैं। चाहे उनके जो है आत्मसमर्पण हो या उनकी स्वयं की जो जान है उसे गवा कर तो इस सिर को जो है सर को हमेशा ऊंचा रखने की कोशिश करते हैं और देश रक्षा रक्षा के लिए वह अपने बलिदान, अपना जो बलिदान देने के लिए भी पीछे नहीं हटते और वीर मरण को प्राप्त करने से भी वह डरते नहीं हैं और पीछे भी हटते नहीं हैं। इस प्रकार जो पहले पंक्ति में हमने सैनिकों को कह रहे हैं कि <clears throat> हम दूसरे पंक्तियों को पढ़ने से पहले पहले पंक्ति में जो क्या कहा था उसे देखेंगे। यहाँ पर सैनिकों को कह रहे हैं कि हम देश के लिए ये शरीर और यह प्राण जो है न्यौछावर करेंगे और यहाँ पर जो है ये धरती जो है बहुत ही देश की रक्षा करना या धरती की रक्षा करना हमारे लिए बहुत बहुत ही बड़ा सौभाग्य है। हम लड़ते लड़ते जो है हम वीर मरण प्राप्त करेंगे तो भी कोई परवाह नहीं, लेकिन देश का जो सिर है उसे झुकने नहीं देना है। और यहाँ पर जो हिमालय का वर्णन किया गया है, ऐसे में यह लड़ रहे जैसे यहाँ पर जो है सांस रुकने लगती है, यहाँ पर ऊंचाइयों पर जो है सांस रुकने लगती है, ठंडी के कारण जो है नस जम गए हैं, नस जो है बर्फ के कारण सीमाओं में, जो बर्फ के कारण जो है सीमाएँ ये ठीक करते हुए जा रहे हैं। लेकिन ऐसे ऐसे समय में भी हमने हिमालय का जो सिर है उसे झुकाने नहीं दिया है। मरते समय भी हमारे मन में बलिदान और संघर्ष का जोश बना रहा। अब हम बलिदान होकर दुनिया से जा रहे हैं, अतः अब देश की भागडोर तुम्हें तुम तुम्हारे हाथ में है, इसकी रक्षा करना। इस प्रकार जो कितना अच्छे अच्छी तरह से इसका वर्णन जो है किया गया है। पहले पंक्ति इस प्रकार थी। अब हम दूसरी पंक्ति की ओर बढ़ेंगे, तो इसे पहले हम गाकर दिखाएंगे। <clears throat> जिंदगी जिंदा रहने के मौसम बहुत है मगर जान देने की रुत रोज आती नहीं। हुस्न और इश्क दोनों को रुसवा करे, ओ जवानी जो खून में नहाती नहीं। आज धरती बनी है दुल्हन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। कर चले हम फिदा जानो तन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। कितना अच्छे पंक्तियां हैं, इनको कितने बार भी गाया जाए तो मन जो है और एक बार गाने की जो इच्छा होती है, इतनी अच्छी और जो देश के लिए किस प्रकार जो सैनिक यहाँ पर <clears throat> लड़ रहे हैं, इनका पूरा जो लेखा जोखा इसमें दिया गया है, <clears throat> किस तरह लड़ना है। तो पहले इसके हम थोड़े बहुत शब्दार्थ देख लेंगे। जिंदा यानी जीवित, मौसम यानी यहाँ अवसर, मौसम यानी यहाँ पर अवसर है, रुत यानी मौसम, समय, अवसर भी कह लीजिए, हुस्न यानी सुंदरता है, और रुसवा यानी यहाँ पर बदनाम है, रुसवा करे, ठीक है, दोनों को रुसवा करे, बदनाम नहीं करना है। खूह यानी यहाँ पर खून है, मैं नहाती नहीं, यानी खून से नहाएंगे तो भी चलेगा, ठीक है। तो इस प्रकार जो है यहाँ पर वर्णन कवि यहाँ करते हैं कि बलिदानी सैनिक अपने अन्य सैनिकों, सैनिक साथियों को कहते हैं कि जो है बलिदानी यानी जो अभी तक वीर गति को प्राप्त किए हैं, वो अन्य सैनिकों से कह रहे हैं कि हे मेरे सैनिक साथियों, हे मेरे मित्रों, मेरे साथियों, ज़िंदगी जीने के तो अवसर बहुत मिलेंगे, ज़िंदगी जो जीने के जो अवसर बहुत मिलेंगे, लेकिन परंतु देश के लिए बलिदान होने का पवित्र अवसर कभी-कभी आता है। जो इस तरह जो बलिदान होने का जो अवसर है, पवित्र अवसर, देखिए अवसर में भी इन्होंने पवित्र अवसर यानी पवित्र स्थल को देखा होगा आपने, उसी प्रकार पावन जो है अवसर जो है कभी-कभी ही हमें मिलता है। ऐसे वीर मरण हम लड़ते लड़ते मरेंगे तो हमारा सम्मान जो है द्विगुना हो जाएगा। इसीलिए आप ज़िंदगी जो जिए मरेंगे, लेकिन अवसर ऐसे अवसर दोबारा नहीं मिलते हैं। यह पवित्र अवसर है। ऐसे दूसरे साथियों को जो है वीर गति प्राप्त करने वाले बताते हैं। आज तुम्हारे लिए बलिदान का यह पुण्य अवसर आ गया है। देखिए उनको जो है सैनिकों की संख्या ज़्यादा होने के कारण, भारतीयों की जो सैन्य संख्या कम होने के कारण जो है मृत्यु तो तय है, लेकिन एक जो है दस दस के बराबर है। तो ऐसे पुण्य जो देश की रक्षा करने की, जो माता की रक्षा करने की जिम्मेदारी जो है आपके ऊपर है, ऐसा अवसर, पुण्य अवसर कभी कभार ही मिलता है। इस समय जो सैनिक अपने शत्रु से लड़ता हुआ खून से लथपथ नहीं होगा, वह अपनी धरती के सौंदर्य और प्रेम को बदनाम करेगा। देखो यहाँ पर सैनिक अन्य सैनिकों को कह रहे हैं कि शत्रु से लड़ना है और लड़ते लड़ते यदि खून से लथपथ नहीं होए तो समझ लो कि यानी लथपथ होना यानी यहाँ पर नहीं जो है अच्छी तरह से उनको जो है शत्रुओं से साथ लड़ने के समय ही जो है उनके भी गोलियाँ आपको लग सकती हैं, तब खून बहेगा। तो बहेंगे तो आप समझना कि नहीं बहेंगे तो अपनी धरती की सौंदर्य और प्रेम को आपने बदनाम कर दिया, ऐसे समझना होगा। इसीलिए आपका जो खून बहेगा उससे पहले दुश्मनों को मारना है, देश भग, देश की रक्षा जो है करना है, इस सौंदर्य और प्रेम को जो है धरती की उसकी लाज जो है बदनाम होने से बचाना है। ऐसे सैनिक का देश प्रेम व्यर्थ है, ऐसे सैनिक का देश प्रेम व्यर्थ है जो आज तो देश की धरती ही तुम्हारे लिए दुल्हन है। देखिए यहाँ पर देखिए धरती, देश की धरती जो है आपके लिए दुल्हन है। दुल्हन को किस प्रकार आप जो है सम्मान देते हैं। आज तो धरती जो है पूरा जो है दुल्हन के रूप में बनी हुई है, तुम्हें इसकी लाज की रक्षा करनी है। देखो दुल्हन को जो है उसे संभाल कर रखना होता है, उसकी लाज की रक्षा करनी होती है। तो यह धरती जो है एक प्रकार की दुल्हन है, तो ये दूसरों के हाथ में देना बहुत ही गलत होगा, यह अमान्य होगा, यह अधर्म होगा। इसीलिए इस दुल्हन की लाज की रक्षा करना आपकी जिम्मेदारी है। मैं आपको सौंप कर चला जा रहा हूँ। अब यह देश तुम्हारे हवाले है। हवाले यानी आपके जो है आ, आपको समर्पण किया है। जो वीर गति प्राप्त करने वाले सैनिक जो है अन्य सैनिकों को बता रहे हैं कि दुल्हन जो है नहीं, यही धरती जो है यही दुल्हन है, इसकी लाज की रक्षा करना आपकी जिम्मेदारी है। अब यह देश तुम्हारा हवाला है, यानी हवाले यानी आपको मैं हैंड ओवर कर रहा हूँ, इसकी रक्षा के लिए बलिदान मार्ग पर बढ़ चलो। देखिए यहाँ पर जो है कैसे भी करके इस धरती को जो है स्वतंत्र बनाना है, जो दुश्मनों से बचना है। और यहाँ पर आप तो खुद बलिदान मार्ग पर जाना है, भले ही आपको रक्षा करने के लिए बलिदान मार्ग पर आपको स्वयं ही न्यौछावर करना हो तो चलेगा, लेकिन जो है यहाँ पर आपको आगे बढ़ते ही रहना है। देखिए यहाँ पर प्रमुख रूप से जो सैनिक हैं वो दूसरे अन्य सैनिकों को कह रहे हैं कि ज़िंदगी के अवसर बहुत सारे आ जाएंगे, लेकिन मरने का जो अवसर है, पवित्र अवसर, वह कम कभी कभार ही मिलता है। ऐसे बलिदान जो है पुण्य अवसर, देखिए यहाँ पर किस प्रकार उनको जो है प्रेरणा दे रहे हैं दूसरों को, ऐसा अवसर जो पुण्य अवसर दोबारा नहीं मिलेगा। देखिए यदि शत्रु से लड़ते हुए लथपथ नहीं हुए तो, लहू से लथपथ नहीं हुए तो ये समझना कि आपकी, आप देश को जो प्रेम है और देश की सौंदर्य को आपने बदनाम कर दिया, ऐसे समझना है। और पूरे धरती को जो है वही कह रहे हैं, उस्र और इश्क दोनों को रुसवा करे, वो जवानी जो खूमे न नहा, नहाती है। आज धरती बनी है दुल्हन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। इसका मतलब यही है कि पूरी जो धरती है, देश की धरती जो है दुल्हन है और उसकी लाज की रक्षा करना आपकी जिम्मेदारी है। अब यह देश तुम्हारे हवाले है, तुम्हारे हवाले वतन साथियों, अभी इसे आप रक्षा जो है, रक्षा करना है। रक्षा के खातिर बलिदान मार्ग पर भी बढ़ चलो। यदि आपको संभव हुआ तो ऐसे भी करना, कैसे भी करके इस धरती की जो रक्षा करना है, हिमालय को कभी झुकने नहीं देना है। इसीलिए आज धरती बनी है दुल्हन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। ऐसे अन्य सैनिकों को कहते हुए वह अपने वीर गति को प्राप्त करते हैं। तो आपको समझ में आया होगा। फिर एक बार इसे मैं गाकर सुनाऊंगा। जिंदा रहने के मौसम बहुत हैं मगर जान देने की रुत रोज आती नहीं। हुस्न और इश्क दोनों को रुसवा करे, ओ जवानी जो खूह में नहाती नहीं। आज धरती बनी है दुल्हन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। कितना अच्छा मधुर जो है यह गीत है। कितने बार भी आप गाएंगे तो इसे कभी आप जो है ऊबने का जो भाव है इसमें नहीं आएगा। इस प्रकार आज हमने मेरे प्रिय छात्रों, आज हमने दूसरा जो कर चले हम फिदा में से दूसरा जो स्टांजा है या पंक्तियां हैं उसका हमने सविवरण किया है। अगले वीडियो में हम तीसरे पंक्ति का जो है सविस्तार विवरण करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। आप अपने घरों में सुरक्षित रहिए और आपका दिन मंगलमय।